अब welcome to super fast English academy दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, देखिए भारत के अंदर जो राष्ट्रीय प्रतीक हैं, देखिए राष्ट्रीय प्रतीक का एक क्वेश्चन बहुत सिंपल है जो बनता ही बनता है। आपको मैं बताने चाहूंगा कि ये जो मैं आपको जीके जो करा रहा हूँ, जो भी मुझे इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे वो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी जो रिमेनिंग है, जो इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम्स में, बाकी जो रिमेनिंग बचेगा जीके का, वो नरेश सर यानी ऑल इंडिया जीके पर वो करा रहे हैं, मैंने उनसे बोल रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं इसलिए मैं इनको अच्छी तरह से आपको समझा रहा हूँ और मैं बताऊंगा कौन कौन से क्वेश्चन को आपको अंडरलाइन करना है, याद कर लेना है। बाकी आप अपना लास्ट में स्कोर मुझे जरूर बताना, भले ही लाइक बिल्कुल मत करना, लेकिन आप मुझे स्कोर जरूर बताना कि आपने कितना अच्छा स्कोर किया। अगर आपको ये याद नहीं है तो आपको याद होना चाहिए यदि आप एग्जाम में बैठने जा रहे हैं तो। चलिए अब देखिए यहाँ पर मैं आपको बताऊं, बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं बट इनको आपको बहुत अच्छी तरह से ध्यान से बस याद करना होगा। पहले देखिए क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय ध्वज जो होता है झंडा, उसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होता है। देखिए ये वाला क्वेश्चन मुझे याद नहीं, एक हाँ एसएससी टेन प्लस टू में ये पूछा गया था क्वेश्चन था कि यानी भारत के झंडे की लंबाई और चौड़ाई के बारे में पूछा था। तो आपको याद रखना है, देखिए भारत का जो झंडा होता है वो आपको पता है लंबाई ज्यादा होती है, तो लंबाई होती है उसकी तीन और चौड़ाई थोड़ी सी कम होती है, मतलब एक कम होती है, तो तीन अनुपात दो, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री पॉइंट टू, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट है कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात क्या है। अब बहुत सारे बच्चे से सेम क्वेश्चन समझ रहे होंगे, लेकिन उसने ध्यान से समझो, उसने पहले चौड़ाई पूछी बाद में लंबाई, तो ये आपके पेपर में क्वेश्चन अगर थोड़ा भी ट्विस्ट किया तो अस्सी परसेंट बच्चे से गलत कर देंगे। तो देखो उसने चौड़ाई, हमको पता है चौड़ाई कम होती है यानी टू रेशो थ्री, तो यहां पर क्या हो जाएगा टू रेशो थ्री हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। आगे देखो भारत का राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग क्या होता है। ये मैं बता दूं नेवी डबल ए के अंदर ये पूछा गया कौन सा ये क्वेश्चन था। पिछली बार मैंने खुद जब पेपर सॉल्व करवाए थे जो you know memory based होते हैं, तो उनमें ये क्वेश्चन आया था, यानी राष्ट्र ध्वज जो होता है ना चक्र, वो चक्र जो होता है राष्ट्र ध्वज के मध्य बने धर्म चक्र का रंग क्या होता है, तो वो नेवी ब्लू होता है, तो ये हो जाएगा गहरा नीला, तो ये हो जाएगा बी वाला एकदम सही हो जाएगा। आगे देखिए भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तीलियां होती हैं, तो इसमें जो तीलियों की संख्या होती है वो चौबीस होती है। आगे राष्ट्रीय भारत के जो राष्ट्रीय भारत जो ध्वज होता है, जो झंडा, उसका डिजाइन किसने डिजाइन किया था, तो देखो इसे आपको याद कर लेना है, पिंगाली वेंकैया। और एक और बात मैं बता दूं, जो प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके क्वेश्चन है वो तो आपको आना ही चाहिए, क्योंकि वो बेसिक होता है, वो मैक्सिमम क्वेश्चंस वहां से बनते हैं। तो यहां पर आपको याद रखना है जो डिजाइन तैयार किया था भारतीय झंडे का वो थे पिंगाली, क्या था, पिंगाली वेंकैया।
आगे देखो, भारत का राष्ट्रीय गान कौन सा है बताओ? जनगण मन ये भारत का राष्ट्रीय गान है। और आगे कहा कि भारत का जो राष्ट्रीय गान है उसके रचयिता कौन है? तो ये हो जाएंगे रविंद्रनाथ टैगोर जी, इसके रचयिता हो जाएंगे। आगे पूछा गया कि जो जनगण मन यानी भारत का जो राष्ट्रीय गान है वो कब और कहां गाया गया था? तो ये आपको बस याद कर लेना है, इसमें बात ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, मैंने खुद दिमाग नहीं लगाया, सीधे सीधे याद रखो 1911 कलकत्ता अधिवेशन में, ठीक है। तो 1911 कलकत्ता में ये सबसे पहले और कलकत्ता के अंदर जनगण मन जो है गाया गया था। आगे बात करते हैं, देखो जनगण मन जो है संपूर्ण रूप से गाने में कितना वक्त लगता है, तो ये आर्मी के पेपर में पूछा गया था, तो आपको याद रख लेना है बावन सेकंड का वक्त लगता है। लेकिन एक क्वेश्चन और आया था, एयरफोर्स में पूछा गया था, वो क्या था कि राष्ट्रीय गीत को गाने में कितना वक्त लगता है, तो ये पूछा गया था, जबकि बच्चों ने बावन सेकंड ही लगाया गया था, क्योंकि पहली बात तो इत, इतना हम नहीं ध्यान देते हैं कि वो राष्ट्रीय गान पूछ रहा है या फिर राष्ट्रीय गीत पूछ रहा है। चलिए आगे देखो, राष्ट्रीय गीत क्या है हमारा बताओ? वंदे मातरम, और ये बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। तो देखिए भारत का राष्ट्रीय गीत याद रखना, राष्ट्रीय गीत और गान में बड़ा फर्क होता है। तो बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा राष्ट्रीय गीत जो है वो गाया गया था, लिखा गया था। और याद रखना जो रविंद्रनाथ टैगोर जी है उनके द्वारा जनगण मन। चलिए आगे बात कर देते हैं कि भारत के राष्ट्रीय गीत के गायन में कितनी अवधि लगती है। तो ये क्वेश्चन बना था पेपर में, तो भारत का जो राष्ट्रीय गीत है उसमें कितना वक्त लगता है, तो आपको याद रख लेना है पैंसठ सेकंड यानी 65 सेकंड का वक्त लगता है। चलिए भारत के राष्ट्रीय गीत के गायन में कितना वक्त लगता है, अब आपको मैंने बता दिया कितना लगता है, पैंसठ सेकंड का लगता है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो आपको याद रख लेना, ये डेट आपको मैंने भी याद कर रखी है, अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। आपसे पूछा जाएगा कि भारत का राष्ट्रीय गान या फिर राष्ट्रीय जो गीत होता है, इन दोनों में सबसे पहले किसकी रचना हुई थी? तो सबसे पहले राष्ट्रीय गीत आया था अठारह सौ छियानवे में और इसके बाद आया था जनगण मन यानी 1911 कलकत्ता में। समझ में आ गया? चलिए तो आपको याद रखना है पहले राष्ट्रीय गीत आया था। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ में लिया गया है? तो भारत का वंदे मातरम यानी आनंद मठ में लिया गया। आगे देखो, आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रमों की शुरुआत किस से होती है? तो आपको याद होना चाहिए कि वो राष्ट्रीय गीत से होती है, जो कि अठारह सौ छियानवे ईस्वी में जो है लिखा गया था। ठीक है, आगे देखो, सारनाथ में स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक क्या चिन्ह माना जाता है? तो आपको पता होगा कि जो सारनाथ में स्थित राष्ट्रीय स्तंभ है अशोक का, उसका आपको याद है, देखो शीर्ष भाग, शीर्ष भाग उनके सिर्फ जो चेहरे होते हैं वही दिखते हैं, समझ में आ गया, बाकी नीचे वाला हिस्सा नहीं दिखता, न मध्य का, न आधार का, न पूरा। चलिए, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में निम्नलिखित में से कौन सा पशु दृष्टिगत नहीं है? तो आपको याद रखना है हिरण कहीं पर भी नहीं दे रखा है, जबकि सींग, सांड और घोड़ा है।
आगे है कि भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, ये क्वेश्चन ऐसे ही बना था पेपर में, यानी कितने सिंह दिखाई देते हैं। तो आप सबको पता होगा कि जो शेर जो दिखाई देते हैं वो तीन शेर दिखाई देते हैं, ठीक है, बाकी होते कितने वो वो चार होते हैं। आगे पूछा है कि भारत का राज्य चिन्ह अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थापित किए गए स्तंभ से लिया गया है। यह चिन्ह चिन्ह के मूल स्तंभ में कितने सिंह हैं? तो आपको याद रखना है कितने सिंह हैं, चार सिंह हैं, लेकिन हमको कितने शेर दिखाई देते हैं वहां पर, तीन दिखाई देते हैं। आगे क्वेश्चन है कि भारत के राष्ट्रीय संवत के रूप में किस संवत को मनाया जाता है? तो देखिए कौन से संवत लिया जाता है, आपको याद रखना है शक संवत, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग प्रथम मास कौन सा होता है? तो आपको याद होना चाहिए कि चैत, देखिए ये होता है, हाँ, चैत का महीना मैया ने किया शोर। तो आपको याद होना चाहिए कि जो पुराने जमाने में, जैसे हमारे जमाने में जनवरी फरवरी होता है, वैसे पुराने जमाने में चैत का महीना जनवरी कहलाता था। और जब जैसे दिसंबर होता है वैसे ही उस टाइम पर जो है बिल्कुल फागुन, मतलब अलग होता था, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, राष्ट्रीय संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम महीना कौन सा होता था? तो अंतिम होता था फागुन और पहला होता था चैत। आगे भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? इसमें बहुत सारे बच्चे गलत करेंगे, कोई इसमें चीता, कोई इसमें बाघ लगाएगा और कोई इसमें सिंह लगाएगा, तो जो बाकी बचे हुए हैं वो तेंदुआ लगा देंगे। काफी थोड़ा सा you know problem create कर सकता है। तो ओवरऑल आपको याद रखना है कि भारत का राष्ट्रीय पशु है बाघ, ठीक है। राष्ट्रीय पशु की बात हो रही है तो राष्ट्रीय पशु है बाघ। बाघ से पूर्व देखो ये थोड़ा सा डाउट कर सकता है आपको प्रॉब्लम। देखिए सबसे पहले जो था ना भारत का राष्ट्रीय पशु वो था सिंह, लेकिन बाद में सिंह के बाद में बना दिया गया था बाघ को। तो सिंह के बाद क्या हो जाएगा, बाघ। देखो यहाँ पर आपको फंसाया जा सकता है क्योंकि यहाँ पर सिंह भी दे रखा है और बाघ भी दे रखा है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि पहले कौन था, सिंह था, उसके बाद था बाघ। तो अभी फिलहाल में बाघ है, ठीक है, पहले था सिंह, तो इसमें सी वाला सही हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय पक्षी नेशनल बर्ड किस कौन सा है बताओ, मयूर है, ये आपको पता होना चाहिए। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? तो ये है सत्यमेव जयते। अब आपको कमेंट करके बताना है कि जो सत्यमेव जयते था ये कौन से उपनिषद में से लिया गया है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर अपने जो भी मुझे लगा कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको यहाँ पर बताए। इनको आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है। अगर याद नहीं है तो आप एक बार नहीं दो बार देख लीजिए। जब आप इस वीडियो को दोबारा देखें तो उसका स्पीड थोड़ा सा फास्ट कर लीजिए ताकि आपका रिवीजन हो जाए। तो ओवरऑल अब मैं आपको बता दूं इनमें से कौन-कौन से क्वेश्चन पर आपको ध्यान देना है। तो देखो इसमें आपको लंबाई चौड़ाई तो आपको याद कर लेनी है, बाकी ट्विस्ट किया तो ये वाला क्वेश्चन बन सकता है। अच्छा, इसके बाद एक क्वेश्चन आपको और ध्यान देना है, वो वाला थोड़ा और बता देता हूं कि देखिए जो राष्ट्रीय गीत का जो टाइम होता है वो पैंसठ सेकंड होता है। एक तो ये वाला क्वेश्चन आपको याद करना है क्योंकि ये आपको याद नहीं होगा। एक और आपको याद कर लेना है कि देखो राष्ट्रीय जो पशु है वो है बाघ, पहले सिंह था, तो दोनों में फर्क भी आपको आना चाहिए। I hope आपको ये सारा का सारा समझ में आ रहा होगा। तो उम्मीद है कि आपको ये पूरा वीडियो आपको समझ में एकदम क्लियर आ गया होगा। आपको ये भी याद होना चाहिए कि राष्ट्रगीत वंदे मातरम ये कौन सी ईयर में लिखा गया था, तो अठारह सौ छियानवे में। इसके बाद उन्नीस सौ ग्यारह कलकत्ता में राष्ट्रीय जो है हमारा राष्ट्रीय गान, ठीक है, वो लिखा गया, तो गाया गया था। तो ओवरऑल आपको जितना मैंने आपको बता दिया वो सब आपको याद होना चाहिए। इसका जो नेक्स्ट वीडियो है, नेक्स्ट पार्ट है, जो भी मुझे अच्छा लगेगा वो मैं आपको जरूर शेयर करूंगा। वीडियो को आप, आप जरूर शेयर करें, वीडियो को जरूर लाइक करें, कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। बाकी रिमेनिंग जितने भी चैप्टर्स हैं जो मुझे इंपॉर्टेंट लगते हैं मैं सर से बोल देता हूं, वो आपको तैयारी करवा देंगे। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।